आजकल हर कोई सोचता है कि यार data entry में जॉब करना चाहिए, लेकिन क्या आपको पता है कि data entry में जॉब करने के लिए आपको कुछ स्किल की रिक्वायरमेंट है, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का नॉलेज आपको होना चाहिए और Microsoft Access का भी होना चाहिए। अब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के ऊपर मैंने चैनल के ऊपर ढेर सारे Videos बनाए कि भाई उसके अंदर काम कैसे करते हैं, लेकिन अब बारी है Microsoft Access के ऊपर काम कैसे करते हैं। अगर आपको data entry का काम करना है, Microsoft Access में table कैसे डिज़ाइन करते हैं, Microsoft Access में table के अंदर डेटा कैसे फिल किया जाता है, ये एक Microsoft Access का बिगिनर्स के लिए video मैं बना रहा हूँ जो कि अब तक मैंने चैनल के ऊपर अपलोड नहीं किया था। तो चलिए मैं Satish learn more चैनल में आप सबका स्वागत करके शुरू करते हैं Microsoft Access का इंटरेस्टिंग video. तो दोस्तों हमें सीखना है Microsoft Access के अंदर data entry kaise करते हैं। तो उसके लिए पहले Microsoft Access हमें शुरू करना पड़ेगा हमारी कंप्यूटर के ऊपर। तो आप शुरू कैसे करेंगे, यहाँ पे दिखाई दे रहा है लेफ्ट बॉटम कॉर्नर में आपको स्टार्ट बटन दिखाई दे रहा है। विंडोज 7 यूज़ करें तो स्टार्ट बटन ही आता है, लेकिन अलग तरीके से आता है। तो वहाँ पे जो सर्च बॉक्स आता है उसमें कर्सर रखिए और टाइप कीजिए एक्सेस। क्या टाइप करना है आपको, एक्सेस टाइप करना है। ये तरीके से आप एक्सेस स्टार्ट कर सकते हैं, ऊपर प्रोग्राम में आ जाता है, राइट। तो एक्सेस पे क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से एक्सेस ओपन हो जाएगा। तो Microsoft Access स्टार्ट करते ही आपके सामने ये welcome screen आ जाती है दोस्तों, जिसमें आपको दिखाई दे रहा है होम, न्यू, ओपन वगैरह ऑप्शन। लेकिन हमें जाना कहाँ पे, मैं आपको बता रहा हूँ, हमें जाना है ब्लैंक डेटाबेस इस ऑप्शन पे, जो मैं फोकस करके आपको बता रहा हूँ। ब्लैंक डेटाबेस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने आ रहा है ब्लैंक डेटाबेस का नाम क्या रखना चाहते हो आप, क्योंकि वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट के अंदर फाइल हम डायरेक्टली बनाते हैं और बाद में सेव करते समय नाम आता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको नाम पूछा जाएगा कि भाई आप अपने एक्सेस फाइल को क्या नाम देना चाहते हो, जिसमें जो डेटाबेस आप बनाने वाले हो उसका क्या नाम आप रखना चाहते हो, और उसका एक्सटेंशन रहेगा access database dot A double C D B, right. तो इसका नाम मैं रखना चाहता हूँ एम्प्लॉय डिटेल्स। आप जो भी रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। एम्प्लॉय डिटेल्स मैं इसमें क्रिएट करना चाहता हूँ। मैंने एम्प्लॉय डिटेल्स ये टाइटल दे दिया। देखिए ये मैं जो एक्सेस यूज़ कर रहा हूँ ये एक्सेस 2016 है, मतलब microsoft office 2016 के अंदर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, उसके लिए ये इस तरह का लेआउट आ रहा है। आप पुराना वर्जन भी यूज़ कर रहे हो तो भी उसमें लेआउट थोड़ा सा अलग आ जाता है, बट ब्लैंक डेटाबेस भी ऑप्शन आएगा, इस तरह से ही लिख के आएगा आपको कि आप फाइल का नाम दो और क्रिएट बटन क्लिक करो, मतलब खाली लेआउट चेंज होता है, लेकिन यही सारी चीज़ें आपको करनी पड़ती है। तो जैसे डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा आपके सामने एक टेबल वन करके यहाँ पे table दिखाई देगा एक्सेल की तरह, लेकिन एक्सेल की तरह इसमें data entry नहीं करते। वही तो हमें सीखना है कि एक्सेस में data entry कैसे होती है आखिरकार, राइट। तो यहाँ पे टेबल वन आएगा और आपका एक मेनू डायरेक्टली एक्टिवेट होगा, टैब हम बोल सकते हैं इसे, फील्ड्स टैब एक्टिवेट होगा और फील्ड्स टैब में आपको यहाँ पे लेफ्ट में व्यू मिलेगा। व्यू में दो व्यू हमें मिलते हैं, देखिए data sheet view and design view. जो table हमने सिलेक्ट किया हुआ है, जो table यहाँ पे क्रिएट होके आ रहा है, उसके दो व्यू हमें यहाँ पे मिलते हैं। व्यू में जाकर आप देखेंगे डेटा शीट व्यू और डिज़ाइन व्यू। जो पहला व्यू एक्टिवेट है वो डेटा शीट व्यू है, अभी एक्टिवेट जो दिखाई दे रहा है ना ये डेटा शीट व्यू है। तो यहाँ पे जितने भी table आप बनाएंगे उसके दो व्यू रहेंगे, याद रखिए, डेटा शीट व्यू और डिज़ाइन व्यू। अब इन्हें समझते हैं क्योंकि इन्हें समझना हमें ज़रूरी है। हमें table को पहले डिज़ाइन करना पड़ता है। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। एक्सेस के अंदर अगर data entry करना है तो पहले table डिज़ाइन होना चाहिए। Table डिज़ाइन होने के बाद आप उसमें data entry कर सकते हैं। जब आपको data entry करना है तब हमें इस व्यू की ज़रूरत पड़ेगी, डेटा शीट व्यू की। लेकिन सबसे पहले हमें टेबल को डिज़ाइन करना पड़ेगा। अब ये टेबल डिज़ाइन करना मतलब क्या, आपने ये पहली बार ही सुना होगा, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स में तो ऐसा होता ही नहीं, गूगल शीट या एक्सेल में ऐसा होता ही नहीं है, बट एक्सेस में ऐसा क्यों है? टेबल डिज़ाइन करना मतलब क्या है? तो मैं यहाँ पे अगर डिज़ाइन व्यू पे क्लिक करूँ, मैं डायरेक्टली यहाँ पे व्यू से डिज़ाइन व्यू कर सकता हूँ या फिर टेबल के ऊपर मैं राइट क्लिक कर सकता हूँ। यहाँ पे टेबल का थंबनेल व्यू आ रहा है, राइट। ये जो टेबल है उसी का थंबनेल व्यू यहाँ पे दिखाई दे रहा है और मैं इस टेबल पे राइट क्लिक करूँगा और राइट क्लिक करने के बाद भी मुझे ये डिज़ाइन व्यू दे रहा है, राइट। यहाँ से भी मैं डिज़ाइन व्यू ले सकता हूँ और मैं व्यू में जाकर यहाँ से भी डिज़ाइन व्यू ले सकता हूँ। टेबल ऑलरेडी सिलेक्टेड है। वो पूछ रहा है कि भाई टेबल वन का नाम टेबल वन ही रखना चाहते हैं या फिर कुछ और रखना चाहते हैं। तो मैं एम्प्लॉय की डिटेल्स भर रहा हूँ, एम्प्लॉय डेटाबेस है मेरा ये। तो एम्प्लॉय डिटेल्स के लिए मैं नाम लिख रहा हूँ कि कंपनी का, suppose learn more employee details, learn more employee details मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, learn more employee details, right. ये यहाँ पे मैंने नाम दे दिया और मैं अभी इसे ओके करना चाहता हूँ। इतना बड़ा नाम दे दिया मैंने फिलहाल, आप छोटा भी नाम दे सकते हैं। Learn More एम्प्लॉय डिटेल्स यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया, Learn More एम्प्लॉयज़ करके ऐड कर दिया तो भी चलेगा। तो यहाँ पे ये टेबल आपको ऊपर दिखाई दे रहा है। जैसे आपने इस टेबल को डिज़ाइन व्यू में ले लिया, वैसे नाम पूछा गया, नाम दे दिया आपने उसको, क्योंकि डिफ़ॉल्ट नेम टेबल वन आ रहा था, तो आप उसे कस्टमाइज़ कर सकते हो। वो पूछ रहा है कि क्या नाम से सेव करना चाहते हैं, आप टेबल वन रखेंगे तो भी उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप अपना खुद का कंपनी का नाम वगैरह ऐड कर सकते हैं। So learn more employee details मुझे यहाँ पे ऐड करनी है, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, सबसे पहले फील्ड नेम और डेटा टाइप। Microsoft Access में सबसे पहले इन दोनों चीज़ों को हमें समझना है, फील्ड नेम और डेटा टाइप होता क्या है और कैसे ऐड करते हैं। फील्ड नेम यानी कॉलम के नेम, जिसका डेटा हमें एंटर करना है, मतलब जो डेटा हमें एंटर करना है उसके कॉलम के हेडिंग्स को हम फील्ड नेम बोलेंगे। याद रखिए फील्ड नेम मतलब कॉलम हेडिंग, राइट, सिंपल है। जैसे कि मुझे एंटर करना है एम्प्लॉय डिटेल्स, तो एम्प्लॉय का नंबर मेरे लिए फील्ड नेम हो गया, एम्प्लॉय का नाम फील्ड नेम हो गया, एम्प्लॉय की डेट ऑफ बर्थ, एम्प्लॉय की सैलरी, ये सारे मेरे लिए फील्ड नेम हो गए। तो वो यहाँ पे मैं ऐड करूंगा लेफ्ट साइड में। कहाँ पे ऐड करना है देखिए मैं हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। फील्ड नेम यहाँ पे ऐड करूंगा और डेटा टाइप कहाँ पे ऐड करना है, राइट साइड में। अब ये फील्ड नेम के लिए डेटा टाइप क्यों ऐड करना है ये मैं समझाने वाला हूँ डिटेल में। पहले देखिए इसे समझ लीजिए, तभी तो आप एक्सेस में data entry कर पाएंगे। याद रखिए इन चीज़ों को समझना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों सबसे पहले अभी मैं फील्ड नेम आईडी की जगह यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी ऐड करूंगा, लेकिन एम्प्लॉय आईडी लिखते समय मैं बिल्कुल स्पेस नहीं दूंगा। याद रखिए एक्सेस के अंदर हेडिंग में स्पेस नहीं चलता, यानी कि कॉलम हेडिंग जो आप देने वाले हो उसके लिए स्पेस यहाँ पे नहीं चलेगा, आप अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं स्पेस की जगह। यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी, राइट, इस तरह से आप लिख सकते हैं, बिना स्पेस का आपको लिखना है। उसके बाद आप टैब बटन प्रेस करोगे तो नेक्स्ट वाले कॉलम में आ जाओगे और यहाँ पे आपको डेटा टाइप दिखाई दे रहा है। डेटा टाइप में मैं क्लिक करता हूँ, ड्रॉप डाउन यहाँ पे मिल रहा है कि भाई एम्प्लॉय आईडी के लिए आप कौन सा डेटा टाइप देना चाहते हैं, ये एक्सेस पूछ रहा है आपको। शॉर्ट टेक्स्ट देना चाहते हैं, लॉन्ग टेक्स्ट देना चाहते हैं, नंबर देना चाहते हैं, लार्ज नंबर, डेट और टाइम, ये बहुत सारे डेटा टाइप आ रहे हैं। लेकिन अब इसके लिए क्या है, एम्प्लॉय आईडी क्या रहता है, नंबर रहता है। बेसिकली आप इसे नंबर भी ले सकते हैं, लेकिन मैं ऑटोमेटिक नंबर लेना चाहता हूँ, ऑटोमेटिक नंबर आ जाए वन टू थ्री फोर, इसलिए मैं इसे ऑटो नंबर रखूंगा, मैं इसे नंबर नहीं लूंगा, क्या लूंगा, ऑटो नंबर लूंगा। याद रखिए ऑटोमेटिक नंबर वहाँ पे आते जाएंगे।
अब ये पहला डेटा टाइप ठीक है, मैंने सिलेक्ट किया एम्प्लॉय आईडी के लिए प्रॉपरली और मैंने टैब बटन प्रेस करके नेक्स्ट रो में यहाँ पे जंप किया। टैब बटन प्रेस करके नेक्स्ट रो में आप आ जाओ। यहाँ पे मैंने लिखा एम्प्लॉय नेम, एम्प्लॉय नेम ऐसा नहीं लिखना है, sorry, employee name, employee underscore name, और मैं टैब बटन प्रेस करूंगा और यहाँ पे आ रहा है कि इसके लिए आप क्या डेटा टाइप लेना चाहते हैं। तो इसके लिए आप क्या ले सकते हैं, इसमें क्या टाइप होने वाला है, इसमें नंबर नहीं टाइप होने वाला है, ऑफकोर्स इसमें टेक्स्ट टाइप होगा। लॉन्ग टेक्स्ट मतलब पैराग्राफ तो नहीं टाइप करना है, छोटा सा है, नाम रहेगा, तो शॉर्ट टेक्स्ट आप इसके लिए ले सकते हैं। तो देखिए आपकी कॉलम की हेडिंग है, उसके अकॉर्डिंग आपको उसमें डेटा टाइप लेना पड़ेगा। मतलब आपके कॉलम में कौन सा डेटा आप एंटर करने वाले हो उसका डेटा टाइप आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, एक्सेस को बताना पड़ेगा कि भाई एम्प्लॉय नेम में हम टेक्स्ट टाइप का डेटा टाइप एंटर करेंगे और वो शॉर्ट टेक्स्ट रहेगा। ये एक्सेस को हमें पहले बताना पड़ेगा दोस्तों, तभी तो समझ में आएगा। अब मैं छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूँ इसे समझने के लिए डेटा टाइप को। सपोज आप मार्केट में जाते हो सब्जी लेने के लिए या केले लेने के लिए, तो आप केले वालों को क्या बोलते हैं, एक किलो केले दे दो। <laughs> ऐसा तो नहीं बोलते ना भाई, वो बोलेगा यार पागल हो गए क्या, भाग इधर से। या फिर आप टीवी के शोरूम में जाते हो या कोई भी शोरूम में जाते हो, जैसे मतलब जहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक्स मिल रहा है, तो वहाँ पे आप बोलते हो कि दस किलो फ्रिज दे दो, ऐसा होता है क्या? नहीं है। या फिर एक किलो टीवी दे दो, तो आप वहाँ पे बोलोगे क्वांटिटी में, मतलब एक टीवी दो टीवी ऐसा लेना है, राइट। वहाँ पे आपको एक एग्जैक्टली उसका यूनिट पता है कि भाई टीवी नंबर में काउंट किया जाता है, केले डजन में काउंट किया जाता है, एक किलो केले नहीं होते, डजन में बोला जाता है, राइट। एक किलो एप्पल हो जाता है। तो वहाँ पे वो डजन में चीज़ें होती है, कुछ चीज़ें नंबर्स में होती है, ये उसका यूनिट ऑलरेडी डिफाइन किया गया है, उस डेटा के लिए पर्टिकुलर उस चीज़ों के लिए यूनिट डिफाइन किया गया है। तो वैसे ही हमारे कॉलम के अंदर कौन सा डेटा हमें रखना है उसको हमें पहले ही एक्सेस को बताना होगा कि भाई इस कॉलम के लिए शॉर्ट टेक्स्ट डेटा टाइप यहाँ पे एंटर होगा। तो एक्सेस आइडेंटिफाई करेगा कि हाँ यहाँ पे टेक्स्ट टाइप होगा, यहाँ पे नंबर नहीं लेना है, राइट। बेसिकली ऑटो नंबर अगर मैंने ऊपर दिया है एम्प्लॉय आईडी में तो वहाँ पे टेक्स्ट नहीं टाइप होगा, ऐसे ही वो ऑटोमेटिकली असाइन कर देगा। मतलब आपने उसे असाइन कर लिया है पहले डेटा टाइप में, तो उसके बाद वो अगर data एंट्री वाले से गलत data entry होता है तो वहाँ पे वो एरर थ्रो करता है। अगर आपने लिया है डेट ऑफ बर्थ में डेट एंड टाइम और डेट एंड टाइम की जगह आपने कोई और दूसरा नंबर डाल दिया तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा एक्सेस के अंदर। इसीलिए डेटा टाइप हमें प्रॉपर देना, अप्रोप्रिएट डेटा टाइप देना बहुत ज़रूरी होता है। अब आप बोलोगे हमें डेटा टाइप कैसे समझ में आएगा, कॉमन सेंस है यार दोस्तों। कोई भी अगर आप एम्प्लॉय नेम ले लो तो क्या होगा उसमें इंटर, वो आपको पता है। आप फोटो लोगे तो उसमें क्या इंटर होगा, मैं आपको डेटा टाइप भी बताने वाला हूँ बहुत सारे किसके लिए क्या होते हैं। तो बेसिकली data entry एक्सेस में कैसे करना है वही तो हम सीख रहे हैं। तो मैंने आपको बताया कि फील्ड नेम होता क्या है और डेटा टाइप क्या होता है। हम अभी टेबल को डिजाइन कर रहे हैं कि भाई हमारे टेबल में कौन कौन से कॉलम रहेंगे और उस कॉलम के लिए क्या क्या डेटा टाइप होगा, उसमें कौन से टाइप का डेटा हम एंटर करेंगे, वो हम यहाँ पे बता रहे हैं। तो उसके बाद मैं यहाँ पे ले रहा हूँ सिटी, तो मैं यहाँ पे एम्प्लॉय की सिटी लेना चाहता हूँ। तो सिटी के लिए यहाँ पे शॉर्ट टेक्स्ट में रखना चाहता हूँ, टैप करूंगा और आगे बढ़ूंगा। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और साथ ही में इस तरह के वीडियो अगर आप देखना पसंद करते हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए, ये बिल्कुल फ्री में होता है। इससे होगा क्या, इससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलेगी जब मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बनोगे। लेकिन आप वीडियो देखोगे तो स्मार्ट बनोगे, राइट, देखना ज़रूर।
साथ ही में आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आता है, तो एक बार मेरे ऐप को ज़रूर चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है। Learn More नाम का ऐप है हमारा और learn more pro dot com नाम की वेबसाइट है, जो दोनों एक दूसरे के साथ इंटरलिंक है। आप ऐप पे अकाउंट बनाओ या वेबसाइट पे अकाउंट बनाओ, दोनों पे भी आप लॉगिन कर सकते हैं और दोनों पे भी आप कोर्सेज सीख सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट और माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर का कोर्स बिल्कुल फ्री में है I S O Certificate के साथ, तो फ्री की चीज़ें छोड़नी नहीं चाहिए दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। साथ ही में इसके ऊपर और भी प्रीमियम कोर्सेज है, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, Microsoft Access या फिर ढेर सारे और भी कोर्सेज आपको सीखने मिलेंगे, जैसे कि VBA mastery course and all. ये काफ़ी कॉम्प्रहेंसिव कोर्सेज है, मतलब हर एक चीज़ को डिटेल में समझाया गया है। ये यूट्यूब के ऊपर के वीडियो नहीं है, मैंने फ्रेश रिकॉर्ड किए वीडियोज़ है कोर्सेज के लिए और पूरे एडवांस लेवल पे रिकॉर्ड किए दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी एनरोल किया, उनके रिव्यू भी ऐप के ऊपर आप पढ़ सकते हैं, उन्होंने क्या कहा है इस कोर्स के बारे में, तो आप खुद भी जाकर पढ़ो, पहले कंटेंट देख लो, फिर आपको लगा अच्छा तो फिर आप इनरोल कर लो। कुछ Videos ट्रायल के लिए भी मैंने रखे हैं, आप देख सकते हैं। हर एक कोर्स में पहले वन टू Videos मैंने ट्रायल के लिए रखे आपको देखने के लिए कि इसमें किस तरह से पढ़ाया जाएगा, क्योंकि हर एक टॉपिक को मैंने प्रेजेंटेशन में एक्सप्लेन किया है। बस पढ़ाना मतलब डायरेक्टली कंप्यूटर चालू करके मैंने पढ़ाया नहीं, हर एक पार्ट को मैंने एक्सप्लेन किया है, हर एक चीज़ को डिटेल में पढ़ाया है। तो एक बार learn More ऐप और learn More वेबसाइट को चेक कीजिए, ये मैं बताना चाहूँगा। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक और कॉलम आ रहा है जिसके बारे में मैंने अभी बताया नहीं, ये डिस्क्रिप्शन होता है। अगर इस डेटा टाइप के बारे में आपको कुछ और एडिशनल इंफॉर्मेशन देनी है तो आप इस डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं, but it is not required, right. हर एक कॉलम के लिए हम डिस्क्रिप्शन नहीं लिखते बैठेंगे। तो यहाँ पे मैंने सिटी लिया है। ओके, सिटी के बाद मैं ले रहा हूँ डेजिग्नेशन। तो एम्प्लॉय का डेजिग्नेशन क्या है वो मुझे यहाँ पे ऐड करना है। डेजिग्नेशन मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, शॉर्ट में डी एस जी लिखेंगे तो भी चलेगा। उसके बाद शॉर्ट टेक्स्ट मैं नहीं रखूंगा। अब बोलोगे शॉर्ट टेक्स्ट ही आएगा डेजिग्नेशन में, मैनेजर, सुपरवाइजर, क्लर्क वगैरह आता है, शॉर्ट टेक्स्ट आता है, लेकिन डेजिग्नेशन में कुछ पर्टिकुलर डेजिग्नेशन फिक्स होते हैं, मतलब चार पांच डेजिग्नेशन, मैनेजर, क्लर्क, पी वन वगैरह वगैरह ऐसे। तो हमें क्या करना है, उनको ऐड करना है एक ड्रॉप डाउन लिस्ट में। मैं ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाना चाहता हूँ ताकि मेरा data entry स्मार्ट तरीके से हो, फास्ट तरीके से हो। Data entry स्मार्ट तरीके से हम सीख रहे हैं दोस्तों। सो इसलिए यहाँ पे आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको नीचे लेके आना है और लुकअप विजार्ड पे जाना है। देखिए नीचे स्क्रॉल करना है, मतलब नीचे आना है और लुकअप विजार्ड एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, लुकअप विजार्ड। इसके ऊपर माउस रख के मैं क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं क्लिक करूंगा एक पॉपअप मेरे सामने आएगा। इस पॉपअप को मैं जूम करके बताना चाहूंगा दोस्तों। यहाँ पे आ रहा है I want the lookup field to get the values from another table और क्वेरी। यहाँ पे ये पहला ऑप्शन आ रहा है, लेकिन हमारे दूसरे टेबल में अगर हमारे पास लिखा गया है लिस्ट जो कि हमें चाहिए, डेजिग्नेशन की लिस्ट लिखी है, तो हम यहाँ से ले सकते हैं इस ऑप्शन से। पहला ऑप्शन नहीं लेंगे। I will type in the values that I want, ये सेकंड लेंगे क्योंकि हमें जो वैल्यू चाहिए हमारे कॉलम के अंदर वो हम ड्रॉप डाउन लिस्ट के लिए तैयार करेंगे, टाइप करेंगे, राइट। तो उसके बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूंगा, आपको दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ रहा है number of columns. Number of columns कितने चाहिए ड्रॉप डाउन के लिए, फिलहाल एक ही चाहिए, तो वहाँ पे वन ही रखो और नीचे कर्सर रखे यहाँ पे टाइप करो कि इस कॉलम में आप क्या क्या लेना चाहते हैं। कैपिटल में रखना चाहते हैं, कैपिटल में अभी कैपिटल ही कर रहा हूँ सपोज, चलो मैनेजर, सुपरवाइजर, क्लर्क, अकाउंटेंट, इस तरह से आप डेजिग्नेशन ऐड कर सकते हैं। पी वन, जितने भी डेजिग्नेशन है वो आप यहाँ पे एक के बाद एक ऐड करते जाइएगा। और उसके बाद आपको करना क्या है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक, राइट, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। देखिए ये जो मैंने लिस्ट तैयार की, आप जितनी चाहिए बड़ी लिस्ट तैयार कर सकते हैं। ये दूसरे टेबल से भी ली जा सकती है, लेकिन फिलहाल मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने लिस्ट टाइप करके आपको दिखाई। अगर आपके पास दूसरे टेबल में पड़ी है तो वहाँ से भी ली जा सकती है। इसके लिए यहाँ पे पहला ही ऑप्शन आपको दिया गया है, ये वाला option, I want the lookup field to get values from another table, ये वाला, राइट। फिलहाल I will type values that I want. Okay, यहाँ पे मैंने टाइप की और मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है what label would you like for your lookup field. आपके लुकअप फील्ड के लिए कौन सा लेबल चाहिए। मैं डेजिग्नेशन ही रखना चाहता हूँ लेबल का नाम। मैं इसे फिनिश कर दूंगा, फटाफट फिनिश कर दो। अभी डेजिग्नेशन जब आप यहाँ पे ऐड करोगे तो यहाँ पे आपको जनरली क्या दिखा रहा है, शॉर्ट टेक्स्ट दिखा रहा है। नो प्रॉब्लम, इसमें लुकअप विजार्ड ऐड हो चुका है, आप टैप करके आगे आइए, राइट, बिंदास आइए, मैं कह रहा हूँ ना बिंदास आइए तो आइए। ओके, सो यहाँ पे डिपार्टमेंट ऐड करना है तो मैं डिपार्टमेंट शॉर्ट में लिख रहा हूँ। यहाँ पे डिपार्टमेंट के लिए कौन सा डेटा टाइप रहेगा, अगेन मैं इसके लिए वही लूंगा दोस्तों, लुकअप विजार्ड। दिखाई दे रहा है आपको लुकअप विजार्ड, लुकअप लिजार्ड नहीं है, विजार्ड। ओके, सो विजार्ड में हम यहाँ पे I will type in the values that I want, next button पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप डिपार्टमेंट ऐड करोगे, भाई डिपार्टमेंट कौन कौन से है, सेल्स डिपार्टमेंट ले लो, परचेज डिपार्टमेंट ले लो, परचेज डिपार्टमेंट ले लो, अकाउंट ले लो, एडमिन ले लो, इस तरह के अलग अलग डिपार्टमेंट लेके आप इन्हें नेक्स्ट बटन पे क्लिक करके फिनिश कर दीजिएगा। तो इस तरह से आपको ड्रॉप डाउन लिस्ट बनानी है। चलिए ये आपको पता चल गया है। उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉय की सैलरी अगर आपको ऐड करनी तो सैलरी यहाँ पे क्या रहेगी, दिखाई दे रहा है सैलरी में आपको ड्रॉप डाउन लिस्ट में फिर से जाना है और देखना है कि क्या क्या है। सैलरी के लिए हम करेंसी ऐड कर सकते हैं, राइट। अब DOB, date of birth employee का ऐड करना है, डीओबी मैंने लिखा है, तो उसके लिए आपको क्या मिलता है ड्रॉप डाउन लिस्ट में, देखिए डेट एंड टाइम, ये वाला लीजिए, date and time. Okay, extended में वहाँ पे डेट एंड टाइम एक्सटेंड भी कर सकते हैं अलग अलग फॉर्मेट में। फिलहाल ये डीओबी नॉर्मल लीजिए, डेट एंड टाइम। और उसके बाद एम्प्लॉय का जेंडर आप लेना चाहते हैं, जेंडर में जाइए और जेंडर में यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और इसमें आप शॉर्ट टेक्स्ट भी ले सकते हैं, लेकिन आप लेना चाहते हैं तो लुकअप विजार्ड भी ले सकते हैं, जिसमें आप क्या क्या ऐड करना है आपको पता है। I will type in the values that I want, next button पे क्लिक करो और जेंडर में हमें यहाँ पे टाइप करना होगा मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर, राइट। ओ ओ इस तरह से, और ट्रांसजेंडर भी ऐड कर दीजिए, ट्रांसजेंडर, राइट। ओके, और कोई जेंडर है तो वो भी ऐड कर दीजिए, <laughs> राइट। नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए, वो तो नहीं है फिलहाल, फिनिश बटन पे क्लिक कीजिए। तो आपको ये भी समझ में आया डीओबी कैसे ऐड करना है, जेंडर कैसे ऐड करना है बेसिकली। उसके बाद एम्प्लॉय का आधार कार्ड हमें यहाँ पे लिंक करना है और फोटो भी उसका लिंक करना है, मतलब आधार कार्ड यहाँ पे ऐड करना है। तो आधार कार्ड ऐड करने के लिए यहाँ पे तीन चीज़ें आपको मिलती है, एक ओएलई ऑब्जेक्ट मिलता है, एक हाइपर लिंक मिलता है, एक अटैचमेंट मिलता है। आप किस तरह से ऐड करना चाहते हो वो आपके ऊपर है। फिलहाल मैं आपको दिखाऊँ कि ओएलई ऑब्जेक्ट यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ आधार कार्ड के लिए ओएलई।
और ये तीनों भी चीज़ें चलती है जो फोटो कॉपीज रहती है। जैसे आपने आधार कार्ड लिया, एम्प्लॉय का पैन कार्ड भी आपको लेना है, सो पैन कार्ड आपने यहाँ पे डाल दिया पैन कार्ड। और पैन कार्ड के लिए आपको क्या करना है, मैं यहाँ पे अटैचमेंट लेता हूँ, सब मतलब अटैचमेंट हर एक के लिए अलग अलग लेता हूँ, इसके लिए हाइपर लिंक लेता हूँ सपोज। और मैं एम्प्लॉय का फोटो लेना चाहता हूँ तो फोटो के लिए मैं यहाँ पे अटैचमेंट लेता हूँ। तो आप इस तरह से इसके लिए ले सकते हैं। तीनों भी चीज़ें चलती है, लेकिन तीनों के अलग अलग डिस्प्ले आते हैं। ओएलई ऑब्जेक्ट का अपना अलग यूज़ है, हाइपर लिंक का अलग है, अटैचमेंट का अलग है। अटैचमेंट में अटैचमेंट दिखाई देगा बस, हाइपर लिंक में यहाँ पे लिंक दिखाई देगी और ओएलई ऑब्जेक्ट में वो पूरा पूरा इमेज वहाँ पे आ जाएगा। ज़्यादातर फोटो के लिए तो ओएलई ऑब्जेक्ट ही लिया जाता है, हम यहाँ पे चेंज करते हैं, फोटो के लिए ओएलई ऑब्जेक्ट लेते हैं और आधार कार्ड वगैरह के लिए हम अटैचमेंट और ये रखते हैं, हाइपर लिंक रखते हैं पैन कार्ड के लिए। तो ये चीज़ें मैंने ऐड कर दी। देखिए जो हमारे कॉलम का हेडिंग है उसके अकॉर्डिंग हमें डेटा टाइप सिलेक्ट करना रहेगा, वही मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता था और वही हमने यहाँ पे कर दिया है। हमें जो डेटा टाइप चाहिए वो हमने सिलेक्ट करके यहाँ पे हमने हमारे टेबल को डिज़ाइन कर लिया है। तो एक्सेस में data entry करने के लिए आपको टेबल डिज़ाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको आना चाहिए टेबल डिज़ाइन करना। भाई कॉलम हेडिंग के अकॉर्डिंग आपको डेटा टाइप सिलेक्ट करना आना चाहिए और वो हमने कर दिया है यहाँ पे, राइट। तो टेबल तो हमने डिज़ाइन करना सीख लिया, लेकिन टेबल डिज़ाइन करने के बाद ऐसे ही इसमें डेटा फिल कर सकते हैं क्या, देखते हैं। तो इसके लिए हमें करना क्या है, हम डिज़ाइन व्यू में फिलहाल, तो हमें टेबल में डेटा भरने के लिए कहाँ पे जाना पड़ेगा, टेबल में डेटा भरने के लिए नहीं, फिल करने के लिए डेटा शीट में जाना पड़ेगा। सो जैसे आप डेटा शीट पे यहाँ पे क्लिक करोगे वो पूछेगा कि भाई इसमें जो आपने डेटा किया है ये सेव करना पड़ेगा ना, तो ये सेव करना है बेसिकली। तो यस हमें सेव करना है, यहाँ पे हमें इसे सेव करना होगा जब हमें डेटा शीट में वापस आना है। तो, तो सेव बटन पे जैसे मैं क्लिक करूंगा, employee ID, employee name, city, designation, आपको सारी चीज़ें दिखाई दे रही है। कॉलम के साइज आप ऐसे बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ पे पूरे के पूरे कॉलम आ चुके हैं। अब आप data entry के लिए रेडी हो चुके हो। यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी में न्यू करके आ रहा है, जैसे मैं टैब बटन प्रेस करूंगा और यहाँ पे नाम लिख दूंगा किसी एम्प्लॉय का, मैंने नाम लिख दिया सपोज अजय शिंदे, किसी भी एम्प्लॉय का नाम लिख दिया यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, जैसे मैं एम्प्लॉय का नाम लिखूंगा, एम्प्लॉय नंबर वन यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ चुका है, you can see over there, right. उसके बाद टैब बटन प्रेस करूंगा, सिटी, सिटी में ऐड कर रहा हूँ सपोज मुंबई। डेजिग्नेशन के लिए यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट आपको मिल जाएगी जो कि हमने बनाई है, मैनेजर, सुपरवाइजर, क्लर्क, अकाउंट और पियोन। और यहाँ पे एडिट भी ऑप्शन आ रहा है, एडिट लिस्ट ऑफ आइटम्स, ये नए वर्जन में आता है, याद रखिए। पुराने वर्जन में एडिट लिस्ट ऑफ ऑप्शंस ऐसा नहीं आता, याद रखिए। ये जो ड्रॉप डाउन लिस्ट है इसमें एडिट करने के लिए मुझे ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मैं और भी ऐड कर सकता हूँ। ये नए वर्जन में होता है, 2016-19 में मिलेगा आपको। पुराने वर्जन में ये ऑप्शन नहीं है अगर आपके पास एक्सेस पुराना है तो ये भी जानकारी मैं आपको दूँ, राइट। तो यहाँ पे आप नया कुछ और लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो ड्रॉप डाउन में डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। फिलहाल हमें यहाँ से इन्हें मैनेजर बना देना है अजय को, और डिपार्टमेंट इनका सेल्स, और इसके लिए भी ये देखिए एडिट लिस्ट आ चुका है भाई, इसमें भी एडिट लिस्ट आ जाता है। आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको नीचे मिल जाता है एक छोटा सा ऑप्शन, राइट।
तो फिलहाल मैं यहाँ पे सेल्स पे क्लिक कर रहा हूँ। ओके, मैनेजर सेल्स का है और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भाई इसकी सैलरी कितनी है। अभी क्या होता है, पुराना वर्जन जब आप यूज़ करते हो तो यहाँ पे रुपीज़ सिंबल जो आपको नया दिख रहा है ना, अभी ये आ रहा है इंडियन सिंबल, इंडियन रुपीज़ आ रहा है, लेकिन पुराने वर्जन में ये इंडियन रुपीज़ नहीं आता है। तो पुराने वर्जन में इंडियन रुपीज़ यहाँ पे नहीं आता है, तो इंडियन रुपीज़ लाने के लिए इंडियन रुपीज़ नहीं ला सकते, बेसिकली डॉलर साइन आता है। तो डॉलर साइन हटाने के लिए आपको करना क्या होता है, वहाँ पे फील्ड्स में जाना होता है और यहाँ पे करेंसी में आप क्या कर सकते हैं, नंबर फॉर्मेट ले सकते हैं। देखिए जनरल फॉर्मेट, यहाँ से करेंसी फॉर्मेट आप चेंज कर सकते हैं, जनरल फॉर्मेट आप यहाँ से ले सकते हैं। अगर वहाँ पे डॉलर साइन आ रहा है तो वो हटा सकते हैं, राइट। डॉलर में आप सैलरी नहीं दे रहे हो तो भाई डॉलर साइन क्यों ज़रूरी है वहाँ पे ऐड करना, उसे हटा सकते हैं फील्ड्स में जाकर वहाँ पे जनरल करके। फिलहाल सैलरी ऐड करना मैं भूल गया, इनकी सैलरी मैंने दे दी है यहाँ पे पचास हज़ार रुपये मैनेजर को। और डेट ऑफ बर्थ मैं ऐड करना चाहता हूँ, डीओबी। डीओबी के लिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ ड्रॉप डाउन पे, और ड्रॉप डाउन पे आपको दिखाई दे रहा है पूरा का पूरा कैलेंडर आ चुका है, क्योंकि हमने डेट ऑफ बर्थ के लिए डेट एंड टाइम वहाँ पे लिया था। तो इसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप ले सकते हैं। जैसे आपने यहाँ पे सपोज सेलेक्ट कर लिया, अब ये 2020 का मतलब एम्प्लॉय हमारा होगा नहीं, क्वालिफाई नहीं होगा, तो मैंने एक एम्प्लॉय ये ऐड कर दिया और 19 यहाँ पे 90 ऐड कर दिया। चलो एम्प्लॉय के लिए इस तरह से, right, date of birth add कर दिया मैंने। उसके बाद जेंडर, जेंडर यहाँ पे क्लिक करना है, आपको वैसे ड्रॉप डाउन लिस्ट मिल रही है, मेल ऐड कर रहा हूँ मैं। और अटैचमेंट, देखिए अटैचमेंट यहाँ पे आ रहा है, एक बॉक्स आ रहा है, इसमें लिंक ऐड होगी और इसमें आ रहा है फोटो, राइट। ऐसे तीन चीज़ें हैं। तो अटैचमेंट के लिए आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है। देखिए मैं यहाँ पे डबल क्लिक कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि इस एम्प्लॉय का मैं आधार कार्ड यहाँ पे अटैच करूँ, अगर मेरे पास आधार कार्ड अवेलेबल, ये आधार कार्ड के लिए था ना, ये पैन कार्ड के लिए, फोटो के लिए, आधार कार्ड के लिए अटैचमेंट है। तो मैं ऐड बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे वो पूछ रहा है कि भाई आधार कार्ड ऐड करो। तो क्या होता है कि आधार कार्ड के दो दो कॉपी तो आप मल्टीपल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, एक एक लिंक पे दो दो अटैचमेंट ऐड कर सकते हैं। ये बेनिफिट होता है क्योंकि आधार कार्ड का फ्रंट और बैक उसने अलग अलग दिया, एक साथ नहीं दिया है, तो आप दो दो एक साथ लिंक यहाँ पे कर सकते हैं चीज़ों को, राइट। दो दो फाइल को यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। तो डेमो के लिए मैं कोई भी फाइल यहाँ पे लिंक कर देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए दो इमेज यहाँ पे मैं लिंक कर देता हूँ। दो इमेजेस मेरे पास कहाँ पे मिलेगी, न्यू फोल्डर में मेरे पास इमेजेस पड़ी है, यहाँ पे डेस्कटॉप पे बहुत सारी इमेजेस है, इसमें से कोई भी दो इमेज मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। ओके, ये आधार कार्ड के लिए ऐड कर दिया, ऐसा समझ लो। Okay, so now look at here, दो इमेजेस ऐड हो चुकी हैं। You can check it out. आप ऐसे मल्टीपल इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं, अटैचमेंट का ये बेनिफिट होता है। तो एक्सेस में आप लार्ज डेटा रख सकते हैं, यहाँ पे लिंकिंग बहुत अच्छी तरह से होती है और लार्ज डेटा आप यहाँ पे रख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे अटैचमेंट मिल गई है, आप डबल क्लिक करोगे अटैचमेंट यहाँ पे दिखाई देगी और यहाँ पे ओपन भी ऑप्शन दिया है और यहाँ से अटैचमेंट को आप सेव एज भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये खाली लिंक नहीं कर रहा है अटैचमेंट को। अटैचमेंट फाइल जब आप करते हो तो इसे आप सेव करते हो कहीं भी, भी इस एक्सेस डेटाबेस को, तो उसके साथ ये अटैचमेंट भी ऐड होती है, उन्हें आप दोबारा सेव भी कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड दिया है, उसके ऊपर यहाँ पे राइट क्लिक करना है हमें। देखिए पैन कार्ड पे राइट क्लिक इसलिए करना है क्योंकि यहाँ पे हाइपर लिंक है, आपको कुछ ऑप्शन नहीं मिल रहा है ना, लेकिन राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हाइपर लिंक ऑप्शन मिलेगा और वो बोलेगा कि हाइपर लिंक क्या करना है आपको, हाइपर लिंक एडिट करना है, हाइपर लिंक रिमूव करना है। तो पहले हमें यहाँ पे यहाँ पे कुछ भी तो नहीं है हाइपर लिंक के लिए, ऐड ही नहीं किया ना हमने यहाँ पे अभी तक कुछ भी। तो राइट क्लिक करना है और यहाँ पे हम हाइपर लिंक में जाएंगे और एडिट हाइपर लिंक करेंगे। एडिट हाइपर लिंक में जाएंगे और यहाँ पे एक लिंक डाल देंगे, कोई भी इमेज, अभी पैन कार्ड का अगर आपके पास फोटो है तो वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। हम डेमो के लिए यहाँ पे कोई भी स्क्रीनशॉट वगैरह ऐड करते हैं तो ये देखिए वो हाइपर लिंक इस तरह से आता है। मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये स्क्रीनशॉट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अगर मैं यस करूंगा तो मैं फिलहाल नहीं कर रहा हूँ, but I am telling you कि इस तरह से हाइपर लिंक ऐड करते हैं। दोबारा देखिए इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और एडिट लिंक में जाना है। फिलहाल सेकेंड वाले एम्प्लॉय को ऐड करना है तो उस टाइम पे फिलहाल पहले एम्प्लॉय के लिए हमने किया एडिट लिंक ऐड करना है यहाँ पे। और लास्ट फोटो, फोटो के लिए भी यहाँ पे राइट क्लिक करना है और आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है insert object. Insert object option पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे वो पूछ रहा है कि भाई क्रिएट न्यू, यहाँ पे इसे क्रिएट करना है क्या? नहीं नहीं, क्रिएट फ्रॉम फाइल क्लिक कीजिए। कहाँ पे क्लिक करना है? देखिए क्रिएट फ्रॉम फाइल, आपको करना है ब्राउज बटन पे क्लिक और आपको यहाँ पे कोई भी फोटो लेना है। आपका कोई फोटो पड़ा है तो मेरा ही फोटो यहाँ पे ले लेता हूँ। कोई भी फोटोज़ आप ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ढेर सारे फोटो, मेरा आ, दूसरा कोई फोटो है यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। तो यहाँ पे कोई भी एक फोटो ले लो, जैसे मैंने चार्ल्स बैबेज का फोटो यहाँ पे ले लिया है। चार्ल्स बैबेज आपको पता रहेंगे, फाउंडर ऑफ कंप्यूटर। और कंप्यूटर के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए बेसिक टू एडवांस, तो मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था कंप्यूटर फंडामेंटल बेसिक, तो वो ज़रूर चेक कर लेना दोस्तों, राइट, वो याद रखना। और फिलहाल यहाँ पे मैं ओके कर रहा हूँ और यहाँ पे आप दिखाई दे रहा है आपको कि ये पैकेज ऐड हो चुका है। ये कंप्लीटली यहाँ पे एक रो ऐड कर दिया, मतलब हमने डेटा सक्सेसफुली ऐड कर दिया। जैसे आप टैप करोगे यहाँ पे नेक्स्ट रो में आप आओगे, टैप करते ही यहाँ पे लिखना है आपको नेक्स्ट एम्प्लॉय का नाम, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा सचिन काले, राइट, सचिन काले, सचिन शर्मा, जो भी नाम है वो लिख दो। और टैप करते ही वहाँ पे देखिए एम्प्लॉय नंबर टू भी आ रहा है आप लिखते ही, और यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे बेनिफिट क्या है अभी देखिए, यहाँ पे एक्चुअली एक्सेस के अंदर आप लार्ज डेटा रख सकते हैं, बहुत सारी फाइल्स यहाँ पे लिंक करके रख सकते हैं, ये एक्सेस का बेनिफिट होता है। दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे एक प्राइमरी की मैंने बताया था आपको, प्राइमरी की जो हमने table डिज़ाइन के वक्त देखा था। अब प्राइमरी क्या होता है उसके बारे में मैं आपको समझाऊंगा, ये आपको ज़रूरी है जानना। यहाँ पे आप दोबारा डिज़ाइन व्यू में जाइए, table पर राइट क्लिक कीजिए और डिज़ाइन व्यू में जाइए। डिज़ाइन व्यू में यहाँ पे प्राइमरी की एम्प्लॉय आईडी के लिए मैंने एक्सेस रखी है। अब एम्प्लॉय आईडी तो ऑटोमेटिक आ रहा है तो उसको प्राइमरी की एक्सेस करने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो मैं चाहता हूँ कि मोबाइल नंबर के लिए प्राइमरी की ऐड करूँ, लेकिन मोबाइल नंबर कॉलम मैंने ऐड नहीं किया है, तो मुझे यहाँ पे एक कॉलम ऐड करना है, राइट। एक्सेस के अंदर अभी मुझे कोई कॉलम ऐड करना है वहाँ पे, तो इसके लिए मैं यहाँ पे फील्ड्स में क्या करूँगा, डिपार्टमेंट के ऊपर या डेजिग्नेशन के ऊपर या सिटी के ऊपर, जहाँ पे भी कॉलम ऐड करना है वहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा और मैं इंसर्ट रोज करूँगा। अब आप बोलोगे कॉलम ऐड करने के लिए आप इंसर्ट रोज क्यों कर रहे हो? इंसर्ट रोज इसीलिए करूँगा क्योंकि यहाँ पे रो ऐड करूँगा तो वहाँ पे वो कॉलम आ जाएगा, राइट। याद रखिए टेबल में हमें कॉलम चाहिए तो यहाँ पे एक रो ऐड करना पड़ेगा और उसमें हमें लिखना पड़ेगा कि भाई मोबाइल नंबर। तो मोबाइल नंबर ऐड कर रहा हूँ और मोबाइल नंबर के लिए क्या रखना है मुझे, short text, long text, large number, large number यहाँ पे हम रख देते हैं। नंबर है बड़ा सा तो यहाँ पे लार्ज नंबर हम इसके लिए रख देंगे, लेकिन इसके लिए मैं प्राइमरी की असाइन करना चाहता हूँ। यहाँ पे क्लिक कीजिए, देखिए यहाँ पे क्लिक करना है, इस रो को सिलेक्ट करना है, अभी एम्प्लॉय आईडी के लिए प्राइमरी की अप्लाई है, लेकिन बेसिकली एम्प्लॉय आईडी के लिए प्राइमरी की की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं ज़रूरत? क्योंकि वहाँ पे ऑटोमेटिक नंबर आ रहे हैं तो वो हम टाइप नहीं कर रहे तो रिपीटेड नंबर नहीं आएँगे। प्राइमरी की होती किसके लिए, ये मैं पहले बता दूँ। रिपीटेड नंबर ब्लॉक करने के लिए अगर आपने कोई डबल नंबर टाइप किया है उस लिस्ट में तो प्राइमरी की उसे एक्सेप्ट नहीं करेगा उस डेटा को। तो मोबाइल नंबर को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ और प्राइमरी की असाइन कर रहा हूँ। ये देखिए मोबाइल नंबर को मैंने क्या असाइन कर दिया है, प्राइमरी की। तो मोबाइल नंबर डुप्लीकेट नहीं टाइप हो सकते। यहाँ पे सिलेक्ट करना है मोबाइल नंबर और प्राइमरी की। जैसे मैं इसे असाइन करूंगा एम्प्लॉय आईडी की प्राइमरी की हट जाएगी, पूरे टेबल में एक ही प्राइमरी की अप्लाई हो सकती है। और वो जो भी कॉलम के लिए आप रखना चाहते हैं कि यूनिक रिकॉर्ड आ जाए, उसमें यूनिक रिकॉर्ड ऐड करने के लिए प्राइमरी की असाइन करना जरूरी है। अब ये कॉलम ऐड करने के बाद मैं व्यू में जाकर डेटा शीट में चले जाना चाहूँगा, लेकिन यहाँ पे एक बात है, यहाँ पे एक ट्विस्ट है, याद रखना है, वो मैं बता रहा हूँ data entry के दौरान ये आपको भी फेस करना पड़ सकता है। जैसे मैं अभी डेटा शीट में क्लिक करूंगा तो यहाँ पे एक एरर आने वाला है। मैं सेव बटन पे क्लिक करता हूँ, सेव करने के लिए पूछा जाएगा। वो बोल रहा है कि इंडेक्स और प्राइमरी की कैन not be null और एम्प्टी, यानी कि यहाँ पे नल और एम्प्टी क्या कहाँ से आ रहा है ये एरर? ये बेसिकली एरर इसीलिए आ रहा है, मैं बता रहा हूँ। आपने मोबाइल नंबर को क्या किया है, प्राइमरी की अप्लाई किया है, लेकिन हमने मोबाइल नंबर ये कॉलम बाद में ऐड किया है और उसमें एक रिकॉर्ड ऑलरेडी पड़ा है अजय का, राइट। और अजय को मोबाइल नंबर वहां पे नहीं रहेगा, ब्लैंक रहेगा ना, वो ब्लैंक रहेगा, इसलिए वो एरर थ्रो करा है। तो आप क्या करो, एम्प्लॉय आईडी के लिए प्राइमरी की थोड़ी देर के लिए वापस अप्लाई करो। ये एक एरर आता है प्रैक्टिकली, ये बहुत सारे लोग प्रॉब्लम में फंस जाते हैं कि भाई यार data entry करते समय हम नया कॉलम ऐड कर रहे हैं लेकिन उसमें प्राइमरी की अप्लाई करने के बाद ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो प्राइमरी की अप्लाई मत कीजिए, प्राइमरी की एम्प्लॉय के लिए कीजिए और डेटा शीट व्यू में जाइए। अब इसे सेव कीजिए, अभी एरर नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पे मोबाइल नंबर कॉलम के लिए हमने प्राइमरी की अप्लाई नहीं की है और मोबाइल नंबर कॉलम आपको यहाँ पे मिल रहा है। ये देखिए मोबाइल नंबर कॉलम। अब आप बोलोगे यार ये तो लास्ट में ऐड हो गया, वहाँ पे तो मैंने ऊपर ऐड किया है। नो प्रॉब्लम, आप इस कॉलम नंबर को ऐसा शिफ्ट कर सकते हैं, कहाँ पे रखना है वहाँ पे आप रख सकते हैं। ये यहाँ पे देखिए सिटी के पहले रखना है, सिटी के बाद में क्लिक एंड ड्रैग करना है, ड्रैग एंड ड्रॉप मतलब इसके ऊपर यहाँ पे हेडिंग में क्लिक करना है, ड्रैग करके आप यहाँ पे रखना चाहते हैं, यहाँ पे रखना चाहते हैं, आप जहाँ पे रखना चाहते हैं वहाँ पे रख सकते हैं। अब आप क्या कीजिए, इस पे प्राइमरी की तो देना ही है आपको, लेकिन यहाँ पे एक मोबाइल नंबर ऐड कर दीजिए पहले 10 डिजिट का, राइट। यहाँ पे मैंने मोबाइल नंबर ऐड कर दिया। Okay, so mobile number add करने के बाद इसको भी मोबाइल नंबर ऐड कर दीजिए, इट कैन नॉट बी नल आता है ना वो। और दो रिकॉर्ड हमने ऐड किया और उसमें मोबाइल नंबर हमने ऐड नहीं किया, ब्लैंक रखा, तो वहाँ पे वो एरर थ्रो करेगा। अब ये करने के बाद आप आराम से डिज़ाइन व्यू में जा सकते हैं। डिज़ाइन व्यू में मोबाइल नंबर को सिलेक्ट करके प्राइमरी की अप्लाई कीजिए और डेटा शीट व्यू में दोबारा आके यस कीजिए। अभी एरर नहीं आया, क्यों नहीं आया? क्योंकि अभी हमारे पास मोबाइल नंबर में डेटा है। तो ये छोटी सी चीज़ें हैं जो data entry करते समय आपको एक्सेस में याद रखनी है कि भाई, आ, यहाँ पे प्राइमरी की होती क्या और कैसे अप्लाई की जा सकती है। अगर मैं ऊपर का नंबर नीचे टाइप करूँ, जैसे ऊपर नंबर दिया गया है वो मैं नीचे टाइप कर रहा हूँ और मैं एंटर करता हूँ, तो यहाँ पे जैसे मैं आगे जाऊँगा नेक्स्ट रो के लिए, देखिए मैं नेक्स्ट रो के लिए आऊँगा तो वैसे ही एक एरर आएगा, राइट।
तो क्योंकि ये एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि वहाँ पे क्या आ रहा है, डुप्लीकेट डेटा आ रहा है। यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखिए क्या आ रहा है, डुप्लीकेट डेटा लिख के आ रहा है। सो भाई इतना बड़ा एरर पढ़ना नहीं है, बस डुप्लीकेट डेटा पढ़ो और काम खत्म करो इसको, और इसको डुप्लीकेट की जगह कुछ चेंज करो और फिर आप नेक्स्ट रो में जा सकते हैं आराम से। तो इस तरह से इसमें डेटा एंटर होता है। आप देख सकते हैं मैंने सारे कॉलम यहाँ पे ऐड कर दिए, employee name, mobile number, city, designation, department, salary and all. तो एक्सेस में data entry तो हो गया, लेकिन data entry ही इतना काम नहीं एक्सेस का। एक्सेस में हम रिपोर्ट्स भी बना सकते हैं, फॉर्म्स भी बना सकते हैं और एक्सेस में क्वेरीज भी होती है। और ये सारी चीज़ें अगर आपको एडवांस लेवल पे सीखनी है तो आपको आना है हमारे वेबसाइट पे learn more pro dot com या learn more ऐप। ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटरलिंक है दोस्तों, ज़रूर आइए इस वेबसाइट और ऐप के ऊपर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारे कोर्सेज, जिसमें ms-access का कोर्स बहुत ही कम रेट में अवेलेबल है मार्केट में। इतने कम रेट में ms-access का कोर्स कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है। ओके, तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी इनरोल भी किया है और उसका रिव्यू भी आप पढ़ सकते हैं। ms-access course in Hindi में जाकर आप इसमें क्या-क्या पढ़ाया जा रहा है वो भी आप देख सकते हैं। आईएसओ सर्टिफाइड कोर्स है ये, आपको आईएसओ Certificate मिलेगा और डिस्काउंट के साथ ये कोर्स अवेलेबल है। लगभग 35 ट्यूटोरियल्स यहाँ पे अवेलेबल है दोस्तों। तो ये मैंने आपको बस ट्रेलर बताया जो अभी data entry kaise करते हैं, लेकिन अगर आपको पूरी पिक्चर देखनी है तो आप learn more pro dot com website पे आइए या learn More ऐप पे आइए। Learn More ऐप पे आपको पावर पॉइंट और पब्लिशर कोर्स भी फ्री है। Learn More ऐप पे ढेर सारी चीज़ें आपको वहाँ पे फ्री में मिलने वाली है, तो जल्दी से learn More ऐप डाउनलोड कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है आपके लिए, इस कोर्स को ज़रूर चेक कीजिए और एक्सेस के अंदर data entry मास्टर बनिए, एक्सेस डिटेल में सीख लीजिए। और ढेर सारे और भी कोर्सेज है, इन्हें भी आप इनरोल कर सकते हैं जो कि आईएसओ सर्टिफाइड। हर कोर्स के पहले दो तीन Videos, इंट्रो Videos आपको स्पेशली फ्री रखे हैं देखने के लिए, आप जाकर कोर्स में देख सकते हैं। यहाँ पे intro videos watch for free रखा गया है, आप फ्री में देख सकते हैं कि इस कोर्स में कैसे पढ़ाया जा रहा है। अगर आपको इंटरेस्ट है डेफिनेटली ये कोर्सेज मैंने बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव बनाया, सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे इंक्लूड करने की कोशिश की इन कोर्सेज में, तो आप ज़रूर इन कोर्सेज को चेक कीजिए। बेनिफिशियल कोर्सेज है Certificate के साथ, लाइफ टाइम एक्सेस के साथ। तो कैसा लगा दोस्तों microsoft access का ये वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो आपने ऑलरेडी लाइक शेयर कमेंट किया होगा, नहीं किया तो आप कीजिए ना भाई, फ्री में रहता है। और साथ ही में अगर आप फ्री में नोट्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारी website learn more India dot in को ज़रूर चेक कीजिए, जहाँ पे फ्री में आपको डेली नोट्स पढ़ने के लिए मिलेंगे, अलग अलग ब्लॉग, अलग अलग पोस्ट वहाँ पे डेली हम अपलोड करते जा रहे हैं। learn more pro dot com नाम की एक वेबसाइट है जहाँ पे कोर्सेस है, जिसके बारे में मैंने पहले भी आपको बताया, और डिस्क्रिप्शन में मेरे जितने भी चैनल है उनकी लिंक दी है, एक बार ज़रूर चेक कीजिए। कंप्यूटर में स्मार्ट बनने के लिए हमारे पास ग्राफिक के लिए रियल ट्यूटोरियल चैनल है और एक्सेल के लिए अलग सा एक्सेल ट्यूटोरियल चैनल है, तो एक बार ज़रूर चेक कीजिए कौन कौन से चैनल है हमारे। फिलहाल तो आज के video में इतना ही। सीखते रहो, सिखाते रहो, यही रहेगा हमेशा हमारा स्लोगन। मिलते हैं अगले video के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.